नमस्कार साथियों, आज सरकार ने वित्यवर्ष 2020-21 के पहले क्वाटर के GDP की घोषना की ध्यान रहे, उन्नीस सो चिनवे से जब से क्वाटरली GDP के घोषना का आरम किया गया जब से लेकर आज तक ये GDP की सबसे बड़ी गिरावट है आज GDP ग्रो नहीं करी है, quarter one of financial year 2021 में GDP ग्रोथ नहीं हुई है दी ग्रोथ हुई है, माइनस 23.9 प्रतिशत की ध्यान रहे, इस 23.9 प्रतिशत की दी ग्रोथ में MSME और informal economy को अभी तक नहीं जोड़ा गया है देश के सारे experts का ऐसा मानना है, कि यदि हम MSME और informal economy जो की lockdown में सबसे बुड़ी तरह से प्रभावित हुए है अगर उनको भी हम जोड लें, तो ये GDP की डी ग्रोथ जो आज माइनस 23.9 प्रतिशत सरकार बता रही है ये माइनस 30 से माइनस 35 परचेंट पर जाके गिरेगी साथियों, सवाल ये उठता है कि ऐसा क्यों हुआ, कि Act of God के कारण नहीं हुआ क्योंकि इससे पिछले quarter में भी GDP 3.1 परचेंट पर आके गिर चुकी थी उसमें करोना का कोई प्रबाब नहीं था पिछले दो सालों में quarter-the-quarter GDP गिरी है सिवाए एक quarter के जिसमें 0.1% की व्रद्धी दर्च की गई है सवाल ये उठता है कि ऐसा क्यों हुआ है और इससे बाहर निकलने के क्या उपाए है इसको समझने के लिए हमें economy को दो भागों में विभाजित करना होगा अर्बन economy, rural economy अर्बन economy में sentiments के positive sentiments का बहुत बड़ा आभाव है लोगों की नौकरिया जा रही है सर्विस सेक्टर डीग्रो कर रहा है लोगों की salary में कटोती की जा रही है वहाँ पे positive sentiments का संचार करना पड़ेगा और rural economy जो आज अर्बन economy से बैतर कर रही है क्योंकि जिस चीज का माननिय प्रधान मंत्री जी संसत में खड़े होके मजाख उड़ाया करते थे मन्रेगा का आज उसी के कारण rural economy marginally urban economy से बैतर कर रही है तो अब इससे बाहर निकलने का क्या उपाय है इससे बाहर निकलने के चार उपाय है नमबर एक urban economy में और service sector में positive sentiments का स्रजन करना पड़ेगा इसके लिए सरकार को सरकार के नुमाइंदों को more के साथ नहीं software industry के जो champion से उनके साथ बैठक करनी पड़ेगी उनको confidence में लेना पड़ेगा कैसे नई jobs का creation होगा service sector में इसका blueprint देना होगा देश को और जो job loss हुआ है उन लोगों को direct cash support करके एक positive communication देना पड़ेगा दूसरा rural economy rural economy में long term solutions आपको design करने पड़ेगे उसके लिए आपको economists के बात करनी पड़ेगी किस तरह rural sector में investment को बढ़ाया जाए public investment as well as private investment को किस तरह rural sector में डालने के लिए प्रेरित किया जाए इसकी योजनाय बनानी पड़ेगी नमबर तीन बात जो MSME sector है उसको loan की खुराक नहीं hand holding की जरूत है उसको liquidity देनी पड़ेगी उसको cash support देना पड़ेगा क्योंकि ध्यान रहे MSME का GDP में कुल योगदान लगबग 30 से 35 परतिशत के बीच है और नमबर चार manufacturing sector के लिए एक comprehensive योजना लानी पड़ेगी वो share वाली making इंडिया नहीं क्योंकि वो share तो चीन की गलियों में गूम रहा है ऐसी योजना जिससे manufacturers को कुछ incentive मिले उनको labor मुहिया करानी पड़ेगी और labor मुहिया कराने के लिए जो migrants गाव की और जा चुके हैं उनको वापिस positive संचार देना पड़ेगा उनके खातों में direct cash transfer करके उनमें positivity भरनी पड़ेगी जबी consumption बड़ेगा जबी demand बड़ेगी और उस demand के लिए supply बड़ेगी अन्य था ये minus का सिलसिला quarter quarter चलता रहेगा मैं सरकार से विनती करता हूँ कि आप more आप कुटों की बात तो करते हो पर इन GDP की बात भी कर लीजे एक बार पूरी मन की बात सिर्फ GDP के उपर और economy के उपर कर लीजे